21.1 अंतरदेशिय उत्पादन बच्चो गर्मी के मौसम में आप आम तो खाते होंगे साथ ही आप कई फल जैसे केला, अनार, अंगूर ये सब भी खाते होंगे अच्छा हाँ आप सेब भी तो खाते होंगे तो क्या सेब का उत्पादन हमारे 36 गड़ में होता है सेब का उत्पादन भारत के जम्मू काश्मीर और हिमाचल प्रदेश में होता है यहां सेब के बहुत सारे बागान पाये जाते हैं जिनमें बड़ी मात्रा में सेब का उत्पादन होता है और इनी राजियों से भारत के अन्य राजियों में सेब का निर्यात किया जाता है अच्छा बच्चों आप चाय भी पीते होंगे तो क्या चाय पत्ती का उत्पादन छतिस गड़ में होता है चाय पत्ती का उत्पादन भारत के आसम, डार्जलिंग इन राजियों में होता है इन राजियों में चाय पत्ती के बागान होते हैं जहां बहुत ही अच्छी कॉलिटी की चाय पत्ती का उत्पादन किया जाता है और इन्ही राजियों से अन्नी राजियों और देश के बाहर भी चाय पत्ती का निर्यात किया जाता है बच्चो अगर कपड़ा वेफसाय की बात करें तो बनारस की बनारसी साडिया, मैसूर की मैसूर सिल्क साडिया, इनकी प्रसिधी देश-विदेशों में हैं यही कारण है कि भारत के राज्यों के अलावा इनका निर्याद विदेशों में भी किया जाता है साथ ही 36 गड़ में कोसे का उतपादन होता है और कोसे से बनने वाली कोसा साडिया और कोसे के अन्य वस्त्रों का निर्यात ना केवल भारत के अन्य राजियों में बलके विदेशों में भी किया जाता है बच्चों ये आयात निर्यात वैपार केवल दो राजियों के बीच नहीं बलके दो देशों के बीच भी होता है आई आपको ले चलते हैं 36 गड़ के दंतेवाणा जिले के बचेली किरंदुल में बचेली किरंदुल ये एक ऐसा छेत्र है जहां बहुत ही अच्छी कॉलिटी का लौव एस्क पाया जाता है इस लौव एस्क को 36 गड़ राज्य द्वारा विशाखा पटनम बंदरगाह के रास्ते विदेशों में बेचा जाता है याने निर्यात किया जाता है तो बच्चों आयात और निर्यात वैपार के द्वारा ही विश्व के सभी देश एक दूसरे से जुड़े हुए है और यही वैश्वी करण याने की ग्लोबलाइजेशन को जन्म देता है पहला, 1960 के दशक में और उसके बाद एक कार के रूप में फोर्ड एसकार्ट यूके और जर्मनी में जोड़ कर तयार की जाती थी मगर उसके पूर्जे अमेरिका, कनाडा, फ्रांस, स्पेन, इटली, स्विट्जेलेंड, आस्ट्रिया, डैनमार्क, बेल्जियम और यहां तक के जापान सही दर्जन भर से अधिक देशों में बनाये जाते थे इस रणनीती के तहट, फोर्ड एसकार्ट उन देशों में कारुत पादन को प्रात्मिक्ता देती है, जहां उसे कम मसदूरे में श्रमी को प्लब्ध होते हैं, तता करों की दर कम होती है साथ ही सरकारों द्वारा उन्हें कुछ रियायते भी दी जाती है आज इस प्रकार के कई कमपनिया भारत में हैं और वे दुनिया भर से समान मंगवाती हैं दूसरा, चित्रक्रमांग 21.5 को देखिए, जिसमें दो महिलाएं बंगलूरू में एक स्थानी कमपनी के एक कॉल सेंटर में काम कर रही है यह एक ऐसी कमपनी है जो विश्व की कुछ बड़ी कमपनियों जैसे जनरल इलेक्ट्रिक, डेल कम्प्यूटर, अमेरिका ओनलाइन और बिटिश एयर्वेज द्वारा प्रदत 800 कस्टमर केर नंबरों पर ग्राहक सेवा उपलब्द कराती हैं भारत की यह कमपनिया बड़ी कमपनियों के लिए कम लागत पर आउट्सोर्सिंग के रूप में काम करती हैं इस्थानी कमपनी कॉल सेंटरों पर काम करने हैं तो अंग्रेजी जानने वाली महिलाओं को अमेरिकन अंग्रेजी भाशा का प्रसिक्षन देती हैं उन्हें फिल्में दिखाती हैं तथा उन्हें अमेरिकन लोगों के समान बात चित वव्यभार का तरीका सिखाया जाता है इसे ग्राहकों को यह मैसूस ही नहीं होता कि वे दूसरे देश के अभिकरता से बात कर रहे हैं बलकि उन्हें लगता है कि ये सेवाएं उन्हें अपने देश से ही संबंधित कम्पनी द्वारा प्रदान की जा रही हैं। बड़ी कम्पनी द्वारा आउट्सोर्सिंग के रूप में इस्थानी कम्पनी की सेवाय प्राप्त करने हेतु इस तरह के जिन केंद्रों की मदद ली जाती है उन्हें BPO बिजनस प्रोसेस आउट्सोर्सिंग कहते हैं। इनसे बड़ी कम्पनी को कम लागत पर सेवाय उप्राप्त हो जाती हैं। ये सेंटर उन देशों में स्थापित किये जाते हैं जहां संचार साधनों जैसी बुनियादी सुधाओं का व्यापक विस्तार किया जा चुका हो।